हलो फ्रेंस मैं हूं कुम्ध मंमी वाई भाइं स्वागत है आपका मिल्क मेड जीसे हम अंडे की जगा अपने केक में इस्तेमाल करते हैं झाणलेंस मिल्क वही जीसे हम रहे शिकом volontar नो मतफे मणें करने के छेल में Sum खर पहो पहीं बनाते हैं से मेरी ऐसी और भी रीटसपी देखने के लिए चैनल को ौक प्ली सबस्क्राइब कीजिए तर चली सी शुरू करते हैं में बनाने के लिए तक मैंने लिया है हाप लिटर दूद फूल क्रीम दूद मैंने लिया है और लिया है मैंने डियर सुख्राम चीने एक चुटकी मीठा सोडा तो चली फिर शुरू करते हैं सबसे पहले हम अपने दूद को उबाल पिलाते हैं दूद हमारा वायल पे उबल गया है तो अब हम डाल देंगे चीनी और चीनी डाल करके इसे चलाते हुए हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पकाएंगे दूद को हमें गाढ़ा करना है बीच बीच में हमें चलाते रहना है ताकि यह तली में ना लगे क्योंकि अगर दूद लग जाएगा तो हमारे मिल्क मेड का टेस्ट खराब हो जाएगा तो इसलिए बीच बीच में आप चलाते रहिए आप दूद को गाढ़ा करने के लिए थोरा इस तरह का फैला हुआ बरतन लेंगे तो यह जल्दी बनेगा तो यह जल्दी गाढ़ा होगा फैले हुए बरतन में बाकि आप किसी भी बरतन में बना सकते हैं गहरे में भी या फिर फैले हुए बरतन में भी तो आप देख सकते हैं, दूध हमारा गाढ़ा हो चुका है, बन थार्ड में इसे रखना है, इस तरह आप थोरा सा हाथ पर उठाकर, एक तार नहीं होना चाहिए, थोरा सा चटचटा सा होना चाहिए, एक तार बनते बनते इसे बस इतना ही होना चाहिए, तो एक बाढ़ हम इ और हम इसमें डाल लेते हैं अपने बेकिंग सोडा को और एक बार अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं तो बस हमें इतना ही गाढ़ा रखना है आप देख सकते हैं इस तरह अगर आप इस पेचुल्या पर उठाते हैं तो थोड़ा आप देख सकते हैं कोटिंग एक आ रही है बस इतना ही गाढ़ा हमें अपने मिल्कमेट को करना है और अब हम इसे ठंधा हो जाने देते हैं तो ये होममेट मिल्कमेट बनकर तयार है आप इसे एर टाइट डब कंटेनर में रख करके फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं और आप खोए की जगा भी इसे यूज़ कर सकते हैं जह चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा बनाना बहुत ही आसान है आप जरूर ट्राइब कीजिएगा धन्यवाद